वाट्सआप गाइब मैं आज मिलें के एक बहुत ही कमागा बड़ा जो की है हमारा पीनट बटर तो कमपनी है हमारी माइफिटनेश तो सब्सक्री मैंने दो फ्लिवर वहाए हैं एक है हमारा चॉकलिट और एक है नेचुल तो इसके अंदर हमारे क्रंची फ्लिवर भी आते है तो चॉकलिट के अंदर भी क्रंची आता है एक और बहुत खास बात है जो हमारा नेचुल क्रंची है उसके अंदर अनस्वीटन आता है कि मलब भी ना शूगर वाला भी आता है तो किसी वोगर की दिक्कत हो तो आप वो ट्राइ कर सकते तो पीनट बटर के आपको क्या ही फ पोटी के साँ लाकी खा सकते हैं सैंजिघ म diversion टाल के कह सकते हैं आप चाहें तो अपने मतर भी बना सकते हैं जो लोग जिम जाते हैं उनको पता यह PEANN CK की मात्रा बहुत जाड़ा होती है और जल्दी से है तो जल्दी से आपको प्रोटीन चाहिए होता है तो इसलिके आप पीनर बटर जिम वाले भी ट्राय कह सकते हैं तो बच्चे भी खा सकते हैं बड़े भी खा सकते हैं हर एज के लोग पीनर बटर खा सकते हैं और आपको definitely यह ट्राय करना चाहिए तो आएए बात करते हैं इसकी packing के बाने में बहुत ही बड़ी आ तरीके ते पैक होगे आया था अभी मैं आपको ज़ट ज़रम दिखाऊंगी कितनी अच्छी पैकिंग से आया था इत्ची मेनी पैकिंग हमें बहुत ही रेर प्रोडस्ट के देखिए और साथ ही इसके अंदर बहुत सारी वरयाटी आती है आप चाहे तो 375 203 ग्राम का ले सकते हैं 510 ग्राम ले सकते हैं एक किलो 200 ग्राम का ले सकते हैं या 90 किलो की भी बड़ी सी पैकिंग आती है तो यह वाली पैकिंग है 1 kg 200 ग्राम की है चॉकलेट वाली और दोनों जो नेच्रूर वेवर हैं दोनों 1 kg 200 ग्राम की है तो आपको जो जरूरूर तो अगर आपके घर में बहुत सारे लोग खाने वाले हैं तो आप बड़ी वाली सर्विंग भी महा नगते हैं आपको थोड़ा साथ 200 ग्राम का स्वस्था आपको पड़ सकता है तो यह कंपनी हमारी मेड इंडिया है और बहुत ज़्यादा फेमस है और आईए अब इसको टेस्ट करें देखते हैं दोनों के दोनों फेवर में आपको टेस्ट करके दिखाऊ हुआ चॉकलेट एंड हमारा जो न नएब लिए इसके अंदर एक दम फिट जो है हमारा भॉक्स के हिसाब से ही एक दम यह फिट जो है हमारा थर्माकुल का बॉक्स बनाएं बहुत ही अच्छी मुझे इसकी पैकिंग लगी है तो इस तरीके की हमें एकदम सील पैक बॉक्स मिलता है अगर हम यहां देखें तो तो किसी को ingredients देख नहीं हो तो यहां में आपको दिखाता हूँ यह हमारा है natural flavor और इसके अंदर हमें प्रोटीन जो है 100 ग्राम के साफ से थोड़ा जाधा मिलता है 30 ग्राम मिलता अगर आप यहां पे देख सकते हैं तो पर 100 ग्राम और साथ ही से अगर हम देखेंगे चोकलेट वाले के अंदर हमें थोड़ा सा कम मिलता है यहां देखेंगे 26 ग्राम यहां पे लिखा हुआ है तो अपने एसाब से अगर आपको जोड़ चाहिए वह आप ले सकते हैं आईए अब मैं इसको खोल के देखता हूं कि भीया क्या बढ़िया हमारा अंदर से लिखते हैं अग् दूसरा वाला भी हम खोल देते हैं यह हमने खोला दूसरा और खोलते हैं एकदम पीनट बटर की एकदम बढ़िया स्मेल लग रही है और यह हमने अपना चॉकलेट वाला भी खोल दिया यह इसको भी हम करते हैं और यह देखने चॉकलेट का कलर एकदम बढ़िया लग रहा भॉल्टी बहुत अच्छी लग रही हैं पीनट का बहुत बढ़ीया टेस्ट आ रहा है और बहुत जादा ड्राय भी नहीं लग रहा है और बहुत जादा ओईली भी लग रहा है कभी peanut butter के अंदर जो oil होता है न मुफली का भी तेल होता है वो बहुत ज्यादा होता है उसी टेस्स सोड़ा सो आफ लगता है इसके अंदर ऐसा नहीं है आई अपना दूसरा टेस्ट करते हैं अब हम करने वाले अपना चौकलेट फ्लेवर टेस्ट और यह भी आइस इसा नहीं कि बहुत ज्यादा चौकलेट का फ्लेवर है मीडियम फ्लेवर है ताकि पीनट बटर चॉकलेट बटर नहीं करिदे चॉकलेट का सॉफ्ट है और पीनट बटर का साइड में अच्छा का सा टेस्ट आ है यह भी बहुत ही जादा बढ़ी है और डेफिनिटली आप लोग को ट्राय करना चाहिए तो दोस्तो यह था हमारा फ्लेवर खरीदने हो यह जो उन्ते फ्लेवर खरीदने हो में वीडियो इंची लिंक है वहां डाल दोगा आप जो भी चाहें वहां से अपना बाए कर सकते हैं तो टेस्ट की बात बहुत ही जादा बढ़ी है एकदम क्रीमी है ऐसा नहीं लागे कुछ भी मिलावाट मुझे लग रही है इसके अंदर और बिल्कुल ओईली नहीं लग रहा और साथ साथ टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ी है और कॉलर टी भी मुझे खाते ही लगे कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है आइसिंग आपको डेफिनेटल लेकर आपको पीडर बिटर ट्रा खोनोगी के और बिल्हान दा लगो रहा है टेस्ट लेकर वरग योर्कष कीजान है व्यदै घजर को